सरकार ने DMK को किया आस्वस कहा श्रिलंका पर समिक्त राष्ट में अमेरिकी प्रस्ताव पर मतदान के दोरान तमीलों की भावनाओं का रखेंगे पूरा ध्यान बिहार के मुख्य मंत्री नितिश कुमार ने आज नई दिल्ली के रामलिला मैदान में अधिकार रैली को संबोधित करते हुए बिहार को विशेश राजी का दर्जा दिये जाने की की मांग मुख्य मंत्री ने कहा कि विशेश दर्जा मिलने से राजिके विकास को मिलेगी गती जीन के नए प्रधान मंत्री ली की कियांग ने प्रधान मंत्री डॉक्टर मनमोहन सिंग से फोन पर की बाचीत कहा वा भारत चीन सम्मंदों को नई बुलंदियों तक पहुचाने के पक्ष में परस पर हितो और विकास के लिए दिवपक्षे सम्मंदों को बढ़ाने पर दिया जोर जारखांड में मावादियों द्वारा मारे गये 6 ग्रामीडों के शव बरामत मावादियों ने तताकति जन आदालत के फैसले के बाद की थी ग्रामीडों की हत्या पुलिस ने बताया शवों को साबुली गाउं के बारूदी सरंग हटाने के दोरान निकाले गया पश्चिम बंगाल के मिदनापूर जिले के एक राष्टे राजमार्क पर कार और बस के बीच भिलंत में लगबक 6 लोगों की मौत दरजन से भी जादा लोग घायल इस्थानी लोगों ने घटना इस्तल पर पहुँचकर लोगों को बचाने का किया काम घायलों को अस्पतालों में कराया गया भरती हिमाचल परदेश के परवर्तिय इलाकों में फिर से बर्फबारी होने से ठंड में बढ़ोतरी राज के कुफरी जिला के कई भाग सफेद बर्फ की चादर से ढखे बर्फबारी का मजा लेने के लिए पहुच रहे हैं बड़ी संख्या में सहलानी पाकिस्तान के इतिहास में पहली बार किसी लोगतांत्रिक सरकार ने पूरा किया अपना पांच साल का कारेकाल संसत भंग होने के बाद निवर्तमाण परधान मंतरी राजा परवेश असरप बने अंतुरिम परधान मंतरी चीन की संसत का वार्षिक सत्र आज एक दशक में नित्रित प्रडिवर्तन की वेवस्ता के साथ नव निर्वाचित राष्टपती शी जिन्पिंग के हातों में कमान सौपे जाने के साथी संपन नव निर्वाचित राष्टपती ने चीनी सपनों को हकीकत में बदलने की दिशा में काम करने के लिए उठ खड़े होने का किया एहवान मध्य मेक्सिको के तलक सला में विसफोटक पदार्थों से लदे एक ट्रक में विसफोट होने से कम से कम 13 लोगों की मौत 154 लोग घायल अधिकारियों ने बताया कि इस ट्रक में उस समय आग लगी जब इस्थानिय लोग एक संथ के स्वाकत में पटा के चला रहे थे और इसकी चिंगारिया चलते हुए ट्रक पर गिर गई दो बार की गज चेंपियन साइना नहवाल का स्विस ओपन ड्रान प्री बैटमिंटन प्रत्युक्ता में सफर समाप्थ हो गया है साइना को सैमी फाइनल मुकाबल में चीन की सिक्सियान वैंग ने 21-11, 10-21, 29 से पडाजित किया दोनों खिलाडव की बीच 50 मिनट तक चला संघर्ष मुहाली टेस्ट में भारत की इस्तिती मजबूत चोथे दिन का खेल खत्म होने पर आस्ट्रेलिया ने दूसरी पारी में 3 विकेट खोकर बनाए 75 रन इससे पहले भारत की पहली पारी 499 रन पर सिम्टी